Hello friends, welcome back to the channel. भाई अगर आप गाड़ी चलाना सीख रहे हैं या सीखने वाले हैं ना, तो एक चीज़ जो है जो सबके साथ होती है वो है एनजाइटी। एनजाइटी जिसको हम चिंता बोलते हैं, डर बोल लीजिए या ओवर एक्साइटमेंट बोल लीजिए, जो कि भाई हमारे अंदर आती है जब भी हम कोई नई चीज़ करने वाले रहते हैं। स्पेशली जब आप गाड़ी चलाना सीखने वाले रहते हैं ना, तो आपके अंदर ये चीज़ डेवलप हो जाती है कि भाई आपको बहुत ज़्यादा एनजाइटी हो जाती है और भाई वो चीज़ डर में कन्वर्ट हो जाती है धीरे धीरे। कुछ चीज़ों से आपको डर लगता है रोड पे और भाई उन चीज़ों को ही हम आज डिस्कस करेंगे कि कैसे आप इस एनजाइटी को कम कर सकते हैं, इस चिंता, इस डर को ख़त्म कर सकते हैं जब आप गाड़ी चलाना सीख रहे हैं। तो भाई बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सात ऐसे पॉइंट बताऊंगा आपको जो कि हेल्प करेंगे आपको अपना जो डर है उसको ओवरकम करने के लिए और आप जल्दी से जल्दी गाड़ी सीख पाएंगे बिना किसी प्रॉब्लम के। आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हम ऐसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके साथ जल्द से जल्द शेयर कर सकें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब देखिए, सबसे पहली चीज़ जो है ना वो ये है कि आपको जो है जो भी रोड पे आपको लगता है कि भाई डिफ़िकल्ट सिचुएशन है, जैसे कि टर्न में आपको लगता है कि आपको दिक्कत है या फिर आपको डर लगता है कि आपको ओवरटेक करना है, रिवर्स करना है, तो उस चीज़ को प्रैक्टिस करिए जब भी रोड पे कम ट्रैफिक हो। अब ऐसा नहीं है कि आप गाड़ी चलाना सीख रहे हैं और आप सीधे हाईवे पे चले गए जब पीक आवर होता है, जब रोड पे ट्रैफिक ज़्यादा होता है। अब देखिए आजकल रोड पे बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ हो चुकी है। अगर आप भीड़ वाले इलाके में सीखने की कोशिश करेंगे ना तो आप जल्दी नहीं सीख पाएंगे, क्योंकि होता क्या है कि डिस्ट्रैक्शन बहुत ज़्यादा होता है और रश इतना होता है ना कि कोई पीछे से हॉन्किंग करेगा, कोई आपके आगे से कट ले लेगा, तो उससे आपको प्रॉब्लम होगी गाड़ी चलाने में। तो ऐसे में आप अच्छी ड्राइविंग नहीं सीख पाएंगे। कोशिश करें डिफ़िकल्ट सिचुएशंस जो आती हैं रोड पे ना, उनको प्रैक्टिस करने के लिए जब ट्रैफिक कम हो रोड पे तब जाके आप सीखने की कोशिश करें, तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी और आप जल्दी से जल्दी गाड़ी सीख पाएंगे। यकीन मानिए ये चीज़ें मैंने पर्सनली ट्राई करी है कि भाई जैसे कि मुझे प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा जो होती थी ना वो गाड़ी को पिक करने में होती थी और पिक करने के बाद रिवर्स करने में। तो ये चीज़ मैंने प्रैक्टिस करी रोड पे, ऐसा नहीं है मैंने खाली जगह पे प्रैक्टिस करी। गाड़ियाँ होती थी पर हाँ गाड़ियाँ बहुत ज़्यादा कम होती थी, लोड इतना नहीं होता था। तो भाई ऐसी सिचुएशन में आप भी प्रैक्टिस करेंगे तो आप जल्दी सीखेंगे। अब दूसरी चीज़ जो आपको करनी है ना, कभी भी ड्राइविंग सीखने से ना भागिए मत। ऐसा ना हो कि आपने एक दिन सीखा, दूसरे दिन जो है आपने कोई बहाना बना दिया, तीसरे दिन भी आपने कोई बहाना बना दिया और वही आप ऐसा ऐसा करते करते इस चीज़ को टालते रहेंगे। अगर आपको गाड़ी सीखनी है अच्छे से तो आप ये डिसाइड कर लीजिए कि जो डर है ना आपके अंदर, आपको इसको ओवरकम करना है और आपको एक अच्छा ड्राइवर बनना है, ये आप डिसाइड कर लेंगे ना तो भाई धीरे धीरे जो डर है ना आपके अंदर ये ख़त्म हो जाएगा। अब देखिए कोई भी चीज़ जब आप करते हैं ना तो उसमें एक छोटा सा डर छिपा होता है कि भाई क्या ये चीज़ मेरे से होगी या नहीं होगी। पर यकीन मानिए हर चीज़ की शुरुआत ऐसे ही होती है। अगर आप इस चीज़ को, इस मोमेंट को ओवरकम कर जाएँगे ना तो धीरे धीरे डर ख़त्म हो जाता है और ये कॉन्फिडेंस में कन्वर्ट हो जाता है। तो कभी भी ड्राइविंग से डरिए मत। देखिए, रोड पे आप चलेंगे ना तो कॉन्फिडेंस वहीं से बिल्डअप होगा। तो कोशिश करें कि आप रोड पे ज़्यादा से ज़्यादा सीखें, उससे आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल ऊपर जाएगा और डर का जो लेवल है ना वो धीरे धीरे नीचे जाके ख़त्म हो जाएगा। अब तीसरी चीज़ जो है इसमें डिस्कस कर लेते हैं, वो है कि भाई हमेशा ऐसे बंदे के साथ आप गाड़ी चलाना सीखें जो आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप करे, ना कि आपको ज़्यादा नर्वस करे। अब देखिए, फैमिली में कई लोग ऐसे होते हैं जिनके अगल बगल आप बहुत कंफर्टेबल फील करते हैं और जो भाई आपको हमेशा मोटिवेट करते हैं। तो हमेशा ध्यान रखें, गाड़ी में आपके बगल में जो को पैसेंजर बैठा है ना, वो ऐसा बंदा होना चाहिए जो डिफ़िकल्ट सिचुएशन में आपको अच्छे से गाइड कर सके, जिसे गाड़ी चलानी आती हो और भाई जो आपको कहीं भी ऐसा ना हो कि आपका जो कॉन्फिडेंस है उसको डाउन करे। हमेशा आपको मोटिवेट करता रहे, अगर आपसे कोई गलती हो रही है तो आपको अच्छे से समझाए, ना कि भाई आपको कुछ ऐसा बोले कि आपका कॉन्फिडेंस और ज़्यादा कम हो जाए। तो हमेशा ध्यान रखें, अपना को पैसेंजर बहुत ही अच्छे से सेलेक्ट करें। अब देखिए अगली चीज़ इसके बारे में बात कर लेते हैं, वो है कि भाई आपको गाड़ी चलाना जब आप सीखेंगे ना तो उससे पहले आपको प्रॉपर रेस्ट चाहिए ताकि आप अच्छे से ड्राइविंग पे फोकस कर पाए। अब ये बहुत छोटी सी चीज़ है, लोग ध्यान नहीं देते हैं। अगर आप ड्राइविंग सीख रहे हैं और एक दिन पहले आपकी नींद पूरी नहीं हो रखी है, आपके दिमाग में बहुत चीज़ें चल रही हैं, तो आप अच्छे से ड्राइविंग नहीं सीख पाएंगे और भाई आप गलती पे गलतियां करते रहेंगे। बहुत ज़रूरी है कि आप अपनी गाड़ी को चलाना जब सीखेंगे ना तो उसमें इन्फॉर्मेशन आप अच्छे से कैप्चर कर सकते हैं। ये ना हो आपके दिमाग में कुछ आपका काम चल रहा है, मेंटली आप कहीं और हैं, फिजिकली आप कहीं और हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। नींद प्रॉपर ज़रूरी है भाई आपकी अच्छी ड्राइविंग सीखने के लिए, और साथ ही साथ एक फोकस्ड माइंड जिससे कि आप गाड़ी बहुत जल्दी सीख पाएंगे। अब अगली चीज़ जो इसमें है ना कि भाई आप अपने आप को ओवर स्ट्रेस मत करिए, उससे भाई होगा क्या कि आपका फोकस ख़त्म होगा और भाई आप अच्छे से ड्राइविंग नहीं कर पाएंगे। एनजाइटी बढ़ जाती है गाड़ी चलाते हुए। कई बार क्या होता है, बहुत चीज़ें हमें सीखनी होती हैं, भैया कब ब्रेक दबाना है, कब रेस दबानी है, कब भैया हमें क्लच का यूज़ करना है, कब गियर चेंज करने हैं। रोड पे बहुत सारी चीज़ें चल रही होती है जब हम नई नई गाड़ी चलाना सीखते हैं, साथ ही साथ हमारा माइंड भी बहुत ज़्यादा बिजी रहता है, तो एनजाइटी धीरे धीरे बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। एक स्टेज ऐसी आती है जब वो चीज़ हमें ओवरकम कर जाती है, तो उस सिचुएशन, उस मोमेंट पे आपको करना क्या है कि आपको गाड़ी चलाते हुए एक छोटा सा ब्रेक ले लेना है। ऐसा ना हो आप बहुत ज़्यादा ओवर स्ट्रेस कर रहे हैं अपने आप को, उसमें क्या होगा कि आप गलती पे गलतियां करेंगे, कॉन्फिडेंस लेवल आपका बहुत तेज़ी से गिरेगा। तो हमेशा ध्यान रखें जब आप गाड़ी चलाना सीख रहे हैं ना, बीच बीच में थोड़ा थोड़ा ब्रेक लेते रहिए, जैसे ही आपको लगे कि भाई बहुत ज़्यादा स्ट्रेस हो रहा है या फिर अब मुझे थोड़ा सा थकावट से फील हो रही है गाड़ी चलाते हुए, तो हमेशा ब्रेक लेना अच्छा होता है, जिससे कि क्या होगा उसके बाद आप फ्रेश फील करेंगे, आप गाड़ी से बाहर निकलिए, थोड़ा सा आप जो है अपनी बॉडी को थोड़ा सा रिलैक्स करिए, उसके बाद दोबारा से ड्राइविंग करिए ताकि आपका जो है कॉन्फिडेंस फिर से बिल्डअप हो सके। अब देखिए अगली चीज़ है जो है वो बहुत छोटी सी चीज़ है जो मैक्सिमम लोग नहीं करते हैं, वो है कि अपनी ईटिंग हैबिट्स हैं इनको थोड़ा सा कंट्रोल करें जब भी आप गाड़ी चलाना सीखते हैं। अब देखिए ऐसा ना हो आप गाड़ी चलाना सीख रहे हैं और भाई उससे पहले आपने ठूंस ठूंस के खाना खा लिया, वो चीज़ बहुत गलत है। उससे होता क्या है, आपकी जो बॉडी है ना वो थोड़ा सा रिलैक्स मोड में चली जाती है और आपको नींद सी आने लग जाती है, जो कि ड्राइविंग सीखते हुए बहुत ज़्यादा डेंजरस हो सकता है। हमेशा ध्यान रखिए ऐसे टाइम पे गाड़ी चलाना सीखिए, या तो अर्ली मॉर्निंग चलाइए और या फिर इवनिंग के टाइम पे सीखिए। उससे होगा क्या कि भाई आपका जो बॉडी है ना वो बहुत ज़्यादा रिलैक्स रहेगी। ज़्यादा उसमें अगर आप खाना खा लेंगे तो भाई आपका क्या होगा, बॉडी जो है वो अपना जो है फोकस नहीं कर पाती है पूरे तरीके से। तो हमेशा ध्यान रखिए ईटिंग हैबिट्स का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है जब आप गाड़ी चलाना सीखते हैं, तो इस चीज़ का ध्यान रखिए, बहुत ज़्यादा ओवर ईटिंग मत करिए, स्पेशली जब आप गाड़ी चलाना सीख रहे हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ वो है कि भाई आप अपने आप को हमेशा उन लोगों के साथ इन्वॉल्व करने की कोशिश करें जो कि आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप करते हैं, ना कि आपको डीमोटिवेट करते हैं। बहुत ज़्यादा सराउंडिंग का असर पड़ता है। आप ऐसे लोगों के साथ रहेंगे ना जो हमेशा आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप करेंगे, तो आपको जो है ड्राइविंग पीस ऑफ केक लगेगा, बहुत ज़्यादा ईजी लगेगा और आप जल्दी से ड्राइविंग सीख जाएंगे। अब भाई होता क्या है कि कई बार हमारे साथ कुछ ऐसे लोग होते हैं जो हमें कॉन्स्टेंटली डिमोटिवेट करते हैं कि भाई गाड़ी चलाना तो बहुत मुश्किल है और रोड पे इतना ट्रैफिक होता है, एक्सीडेंट हो सकता है और ऐसी सिचुएशन आ सकती है जिसमें कि हम कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। तो ऐसे लोगों से दूर रहिए जो आपका कॉन्फिडेंस नीचे लाते हैं। हमेशा ऐसे लोगों के साथ रहिए जो आपको हमेशा मोटिवेट करे, प्रोत्साहित करें और उससे ही आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा, उससे ही आप गाड़ी चलाना सीखेंगे। भाई जब हमने भी गाड़ी चलानी सीखी थी ना तो बहुत कम लोग थे जो ऐसा बोलते रहे कि हाँ भाई आप गाड़ी चलाना सीखो, ये करो वो करो। आधे से ज़्यादा लोगों को तो वेस्ट ऑफ टाइम लगता है, गाड़ी सिखाने को बिल्कुल तैयार नहीं होते हैं। तो हमेशा ध्यान रखिए शुरुआत आपको ही करनी है और आपका कॉन्फिडेंस तभी बिल्डअप होगा जब अगल-बगल आपके लोग ऐसे रहेंगे जो आपको हमेशा मोटिवेट करते रहेंगे। तो इन चीज़ का हमेशा ध्यान रखें। तो ये सारी चीज़ें थीं जो भाई आपको आपकी जो एनजाइटी है गाड़ी सीखते टाइम उसको ओवरकम करने में हेल्प करेगी। तो भाई इन चीज़ों को ज़रूर ट्राई करें और देखिए रिजल्ट हमेशा आपको अच्छा ही मिलेगा। तो कैसा लगा आपको इन्फॉर्मेटिव वीडियो हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। मिलते हैं इसी नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक बने रहे चैनल के साथ। Shridesh vlogs, thank you for watching.